Hello everyone, welcome to my channel. आज हम चैप्टर सिक्स पढ़ने वाले हैं। चैप्टर फाइव तक हम कंप्लीट कर चुके हैं अपनी पिछली वीडियोस में Modern History ऑफ इंडिया। ठीक है, तो इस चैप्टर के बारे में अभी पढ़ेंगे social and cultural awakening in the first half of the nineteen century. Basically इस चैप्टर में क्या बताया गया है ना, जो फर्स्ट हाफ रहा है नाइनटीन सेंचुरी का, उसके अंदर जो भी रिफॉर्मर रहे हैं हमारे राजा राम मोहन राय, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, ठीक है, इनके द्वारा काफ़ी प्रोटेस्ट किए गए थे और काफ़ी एक्ट भी पास करवाई गई थी। तो उन्हीं के बारे में ये पूरे चैप्टर के अंदर बताया गया है। और जो वेस्टर्न कल्चर है उसके क्या इफ़ेक्ट रहे हैं इंडिया के ऊपर उस टाइम पे। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। The impact of modern Western culture and consciousness of the defeat by a foreign power gave a birth to a new awakening. इसमें क्या बोला गया है ना कि जो वेस्टर्न कल्चर था उसकी वजह से जो लोग थे ना वो अभी नेशनलिज्म के बारे में और इन चीज़ों के बारे में सोचने लग गए थे। ठीक है, उनको भी एक नई डायरेक्शन अपनी मिल गई थी। There was an awareness that a vast country like India has been colonized by a handful of foreigner because of internal weakness of the India and social structure and culture. तो इसमें बोला गया है कि इंडिया जैसी इतनी बड़ी कंट्री को कुछ थोड़े से फॉरेनर्स आके उस पर रूल करने लगे। ठीक है, और ऐसा पॉसिबल क्यों हो पाया? क्योंकि इंडिया के अंदर जो इंटरनल रिवोल्ट्स होते थे, इंडिया बटा हुआ था, ठीक है, उसकी वजह से एकजुट ना होने की वजह से ऐसे थोड़े से लोग आके इंडिया पे राज करने लगे, उनको बांट के। ठीक है, thoughtful Indian began to look for a strength and weaknesses of their society and for the way and means of removing the weakness. अब क्या हुआ ना, अब कुछ इंडियंस जैसे कि टाइम आगे बढ़ता रहा, उन्होंने एजुकेशन भी ली, पढ़े लिखे भी और अपने सराउंडिंग को समझा भी। ठीक है, वो देख के उनको क्या पता लगाना कि जो जो कमियां थी जिनकी वजह से उनके ऊपर राज किया जा रहा था, इंडिया के ऊपर राज किया जा रहा था, तो उन्होंने वो ढूंढना स्टार्ट किया। और अब क्या था ना, अब वो ढूंढ तो ली, अब बात करते हैं कि उनको हटाया कैसे जाए। ठीक है, इसमें सबसे बड़े सबसे पहले आते राजा राम मोहन राय। Raja Ram Mohan Roy who is regarded as the first great leader of modern India. Modern India के सबसे पहले ऐसे लीडर इनके बारे में हम बोल सकते हैं कि जिन्होंने काफ़ी स्ट्रगल किया, काफ़ी प्रोटेस्ट किए इंडिया को इन लोगों से बचाने के लिए। और जो सोशल स्टेटस है और जो भी जितनी भी सती प्रथा रही है, फीमेल इन्फेंटिसाइड रहे हैं, भ्रूण हत्या वगैरह, इनसे उठाने के लिए इन्होंने काफ़ी स्ट्रगल किया है।
Raja Ram Mohan Roy was moved by deep love for his people and country and worked hard all his life for their social, religious, intellectual and political regeneration. वही जो अभी बात कर रहे थे कि राजा राम मोहन राय ने ये अपने लोगों के प्रति काफ़ी फ्रेंडली नेचर रखते थे, ठीक है, उनसे काफ़ी प्यार करते थे, अपने देश को काफ़ी प्यार करते थे और इसीलिए वहाँ के लोगों को सोशल और उनका जो रिलीजियस स्टेटस था, ठीक है, उनको उठाने के लिए, उनको इन चीज़ों से, पॉवर्टी से निकालने के लिए इन्होंने अपनी पूरी लाइफ में काफ़ी हार्ड स्ट्रगल किए। The upper classes were selfish, ठीक है, and often sacrifice social interest to their own narrow interest. तो इसमें क्या कहा गया है, जो जो ऊपर ऊपरी क्लास के लोग रहते थे, जो अमीर लोग रहते थे, ठीक है, वो हमेशा क्या सोचते थे ना कि उनका फ़ायदा हो, अपने फ़ायदे की सबसे ज़्यादा सोचते थे, ना कि जो भी गरीब लोग हैं या फिर उनके साथ मिल के रहने के लिए। कि Raja Ram Mohan Roy possessed great love and respect for the traditional philosophical system of the East, but at the same time he believed that modern culture alone could help regenerate Indian society. Raja Ram Mohan Roy अपने जो ट्रेडिशनल्स जितनी भी अच्छी अच्छी रीति रिवाज थे, ठीक है, उनके बारे में काफ़ी उनकी भी काफ़ी रिस्पेक्ट करते थे, बट उनको ये भी पता था कि जब तक हम मॉडर्न कल्चर को, जो आज के समय का कल्चर है, अगर उसको नहीं अपनाएंगे तब तक हम जो हमारी सोसाइटी है, इंडियन सोसाइटी, इसको उभार नहीं सकते। In particular, he wanted his countrymen to accept the rational and scientific approach and the principle of human dignity and social equality of man and women. अब ये क्या चाहते थे ना कि मेरे देश के लोग, ठीक है, अभी ये सोचना समझना स्टार्ट कर दे कि मैन और वुमेन, ठीक है, सोशली इनको इक्वल लेके ही चलना चाहिए, है ना। और he also wanted to introduce introduction of modern capitalism and industry in the country. अब ये क्या चाहते थे ना कि जैसे कि ब्रिटेन के अंदर काफ़ी इंडस्ट्रियाँ लग गई थी, है ना, वहाँ की जो लोग थे उनके पास का, काफ़ी ज़्यादा कैपिटल अमाउंट था, बहुत पैसे थे, तो ये भी चाहते थे कि भारत के अंदर भी वैसा ही विकास हो, वैसा ही मॉडर्नाइजेशन हो, ताकि जिससे यहाँ के कंट्री के, इस कंट्री के लोग, हमारे देश के लोग अच्छे से सर्वाइव कर पाएँ और अच्छे से आगे बढ़ें। Raja Ram Mohan Roy represented a synthesis of thoughts of East and West. अभी ये क्या रिप्रेजेंट करते थे ना, ये एक तरह से ईस्टर्न और वेस्टर्न कल्चर, ठीक है, दोनों का एक मिक्स मिक्सचर थे, ठीक है, उनके उन दोनों जगहों का ये अच्छे से तालमेल रखते थे। He was an scholar who knew over a dozen of language including Sanskrit. अब क्या है ना, ये काफ़ी लैंग्वेजेस के बारे में भी जानते थे, उनको बोलना भी, समझना भी, पढ़ना भी, हर तरह से उनको जानते थे, जैसे कि संस्कृत हो गया, पर्शियन हो गया, अरेबिक हो गया, English, French, Latin, Greek and Hebrew. Okay, As a young man he had studied Sanskrit literature, ठीक है, इन्होंने संस्कृत और हिंदू फिलोसफी कहाँ से पढ़ी? वाराणसी से। और कुरान और पर्शियन एंड अरेबिक कहाँ से पढ़ी? पटना से। He also well acquainted with Jainism, Jainism के बारे में भी ये अच्छे से जानते थे, ठीक है, जितनी भी रिलीजियस मूवमेंट्स हुई और जो भी भारत के अंदर उस टाइम पे चली थी उनके बारे में भी ये अच्छे से जानते थे। और later he made an intensive study of western thoughts and culture, और बाद में इन्होंने काफ़ी गहनता से, ठीक है, वेस्टर्न कल्चर और वहाँ के जो थॉट्स हैं, क्या कल्चर है, क्या रीति रिवाज, उन चीज़ों के बारे में भी काफ़ी पढ़ा। अब इन्होंने बाइबल पढ़ने के लिए सबसे पहले सीखी ग्रीक और हर्ब्यू, ठीक है, उस ओरिजिनल लैंग्वेज के अंदर इन्होंने बाइबल पढ़ी। 1809 के अंदर इन्होंने क्या लिखी? गिफ्ट ऑफ मोनोथेसिस, अपनी जो बुक थी, किस लैंग्वेज के अंदर? पर्शियन लैंग्वेज के अंदर, ठीक है, जहाँ पे इन्होंने क्या आर्ग्यूमेंट किए कि आ, हमें एक गॉड को, एक भगवान को मानना चाहिए, ना कि ज़्यादा भगवानों को, ठीक है। आप argument against the belief in many gods and for the worship of a single god. ये कलकत्ता में सेटल हुए 1814 में, 1814 में, ठीक है। एंड फिर इन आ, एक जो यंग लड़कों का जो बैंड था उन्होंने इनको आकर्षित किया और उनके साथ मिलके इन्होंने क्या स्टार्ट किया? आत्मीय सभा। Now on he from now on he carried on a persistent struggle against the religious and social evils which were widely prevalent among the Hindus in Bengal. Bengal के अंदर है ना काफ़ी मतलब रूढ़िवादी सोच के लोग रहते थे, पुरानी सोच के लोग रहते थे, ठीक है। वहाँ पे सती प्रथा भी थी, ठीक है, और बोल सकते हैं कि आ, क्या भ्रूण हत्या भी होती थी, ठीक है, और काफ़ी कम उम्र में बच्चों की शादी भी कर दी जाती थी। तो ये उन चीज़ों से लोगों को उभारने के लिए, ठीक है, वहाँ पे स्ट्रगल करते थे। इन बच्चों के साथ मिलके वहाँ पे मंडलियाँ लगाते थे, लोगों को समझाते थे, ठीक है। He held that all the principal ancient text of of the Hindu priest monotheism और वर्शिप ऑफ वन गॉड। ये क्या कहते हैं ना कि जितने भी पुराने टेक्स्ट हैं, जो पुरानी लिखावटें रही हैं हिंदू धर्म हिंदू धर्म के अंदर, तो उनके अंदर एक ही बात की गई है कि एक भगवान की पूजा करो, एक ही गॉड को पूजो आप, ठीक है। और उन्होंने ये ट्रांसलेशन किसमें पब्लिश करी? बंगाली लैंग्वेज में। और उनके साथ साथ पांच उपनिषद भी इन्होंने पब्लिश किए, जिसकी वजह से ये प्रूव कर रहे थे कि हाँ, हिंदू धर्म के अंदर जो पुराने टेक्स्ट हैं, जो पुरानी लिखावटें हैं, उनके अंदर ऐसा बोला गया है कि एक ही धर्म को पूजा जाए।
और ऐसे ऐसे इन्होंने काफ़ी पैम्फलेट वगैरह छापे और उनको बांटते रहे। In any case one should not hesitate to, इनका कहना था ना कि किसी को भी हेजिटेट नहीं करना चाहिए। अगर मान लो किसी भी होली बुक में, स्क्रिप्चर में कुछ ऐसा लिखा है जो आज के टाइम पे हमारे लिए काफ़ी हानिकारक है, तो उससे हमको दूरी बना लेनी चाहिए, ठीक है। He in 1820 he published his precepts of Jesus. इन्होंने ये एक बुक लिखी प्रिसेप्ट्स ऑफ जीसस के बारे में, ठीक है। इस बुक, ये बुक लिखी इन्होंने, ठीक है। इसमें क्या बोला गया था, इन्होंने कहा था कि जितने भी क्रिश्चियन धर्म में जितनी भी अच्छी चीज़ें थी ना, वो हमें हिंदू हिंदुइज़्म में आ, अपने आप को हिंदुइज़्म के अंदर वो मान लेनी चाहिए, ठीक है। हिंदू हिंदू लोगों को भी उन चीज़ों को अपना लेना चाहिए। और इस तरह से जो मिशनरी थी, क्रिश्चियन मिशनरी, उन्होंने भी इनको, वो भी इनको पसंद करने लग गई थी। अब क्या था ना, he put forward the idea that new India guided by reason should acquire and treasure all that the best in the east and the west. ये क्या कहते थे कि जो भी ईस्टर्न कल्चर के अंदर अच्छा है और जो भी वेस्टर्न कल्चर के अंदर अच्छा है वो इंडिया को अपनाना चाहिए, ताकि जिससे हमारी ग्रोथ भी अच्छी हो और हम आगे अच्छे से बढ़ें। Thus he wanted India to learn from the west, west से भी लर्न करें और जो हमारे इंटेलेक्चुअल जो पुराने थॉट्स हैं, जो भी अच्छी चीज़ें हैं, ठीक है, उनमें तो वो भी हमें अपने कल्चर के अंदर ऐड करने कर लेनी चाहिए। He was extremely friendly attitude towards other religion. दूसरे धर्म के प्रति भी उनका अच्छा स्वभाव रहा है, ठीक है। He believed that basically our religion preach a common message and their followers are all rather under the skin. ये क्या कह रहे हैं ना, जितने भी धर्म हैं लास्ट में जाके सबका एक ही कॉमन मैसेज होता है और सब एक ही जैसे हैं। In 1828 he founded a new religious society. इन्होंने एक नई रिलीजियस सोसाइटी 1828 के अंदर गठित करी, जिसका नाम था ब्रह्मा समा समा सभा, जिसको बाद में ब्रह्मो समाज बोला गया, ठीक है। और इसका क्या काम था, हिंदुइज्म को प्योरीफाई करना और मोनोथीज्म को बढ़ावा देना, मतलब एक एक भगवान की पूजा करना, इस चीज़ को बढ़ावा देना। और ये किसके खिलाफ थे, सती प्रथा के खिलाफ थे, ठीक है। और जो भी ह्यूमन डिग्निटी, जैसे कि औरतों को औरतों को मतलब बराबर का सम्मान दिलाने के लिए ये आगे रहते थे। इन चीज़ों में इन चीज़ों में इन्होंने काफ़ी काम किया।
अब क्या था ना, इन्होंने जो सती प्रथा थी उसको रोकने के लिए बर्निंग घाट्स पे चले, मतलब जो घाट थे जहाँ पे चिताएँ, चिताओं को अग्नि दी जाती थी कलकत्ता में, वहाँ जाते। अगर वहाँ पे कोई सती को बैठाया गया हो तो उनके रिलेटिव से बात करते कि भाई ऐसा ना करो, ठीक है। और इस चीज़ को रोकने के लिए इन्होंने पिटीशन डाली कहाँ पे, पार्लियामेंट में, जिसको अप्रूव दे दिया गया किसके द्वारा, बेंटिक के द्वारा। और उन्होंने कानून बना दिया इसको बैन करने के लिए, राइट टू सती को, मतलब जो भी सती प्रथा थी इसको बैन कर दिया गया, ठीक है। He was stout champion of women's right. Women's right के, औरतों के जो अधिकार हैं उनके लिए भी ये हमेशा आगे खड़े रहे हैं। और जितने जो भी पुरानी समस्याएं थी, मतलब जैसे कि वुमेंस को पढ़ने लिखने नहीं दिया जाता था, उनको समान दर्जा नहीं दिया जाता था, तो उन चीज़ों के खिलाफ ये लड़ते थे। और he was the earliest proprietor of modern education, और मॉडर्न एजुकेशन को बढ़ावा देने वाले भी ये रहे हैं। 1817 में डेविड हारे, ठीक है, who had came out in India in 1800, 1800 में वो एज ए वॉच मेकर जो घड़ी बनाते हैं वो उसके रूप में इंडिया में आए थे डेविड हारे, ठीक है। और उन्होंने पूरी अपनी लाइफ, ठीक है, मॉडर्न एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए लगा दी और उन्होंने फेमस हिंदू कॉलेज को का भी गठन किया था। Raja Ram Mohan Roy, Ram Mohan Roy gave most enthusiastic assistant to Hare, ठीक है, इन्होंने उनका काफ़ी ज़्यादा साथ दिया और उनके एजुकेशनल प्रोजेक्ट्स में भी उनको बढ़ावा दिया। He maintained at his own cost an English school, ठीक है, राम मोहन रॉय ने अपने खुद के खर्चे पे एक इंग्लिश स्कूल को मेंटेन किया कलकत्ता में 1817 से, ठीक है, जहाँ पे क्या क्या मैकेनिक्स के सब्जेक्ट पढ़ाए जाते थे और जो भी फिलोसफी के सब्जेक्ट थे वो भी पढ़ाए जाते थे। 1825 के अंदर इन्होंने वेदांत कॉलेज को एस्टेब्लिश किया, उसको बनाया, जहाँ पे हिंदी लर्निंग और western western social and physical जो साइंस रही है उसको भी पढ़ाया जाता था। और ये क्या थे ना, बंगाली लैंग्वेज को भी काफ़ी बढ़ावा देते थे, ठीक है, इसीलिए इन्होंने ग्रामर को किस में कंपाइल किया, किसमें कन्वर्ट किया, बंगाली लैंग्वेज में। He believed that uh, by trying to weed out the corrupt element from Indian religion and society and by preaching the Vedantic message of worship of one God, he was laying the foundation of unity of Indian society, which was divided into divergent group. ये क्या कहते हैं ना कि अगर रिलीजन से, सोसाइटी से अगर हम करप्शन को ख़त्म कर दें और एक भगवान की पूजा को या उनको मानने को बढ़ावा दें, तो जो भी धर्मों के अंदर जितने भी जो डिवाइड आ रखे हैं उनको ख़त्म किया जा सकता है, ठीक है।
Ram Mohan Roy was pioneer of Indian journalism. He brought out journals in Bengali, Persian, Persian, Hindi and English to spread scientific, literary and political knowledge among the people to educate public opinion on the topic of current interest. ठीक है, ये क्या कहते हैं ना, इन्होंने जर्नलिज्म में भी काफ़ी रुचि रखी है और ये Bengali, Persian, Hindi language, English language के अंदर भी काफ़ी चीज़ें लिखते रहे हैं। ठीक है, ताकि जिससे लोग एजुकेट हों, उनको पता चले कि कहाँ पे क्या हो रहा है, गवर्नमेंट क्या क्या नई स्कीमें लेके आ रही है या फिर गवर्नमेंट क्या चीज़ें लागू करने वाली है इन चीज़ों से। और उन्होंने किस चीज़ को कंडेम किया, जो बंगाल में ज़मींदार थे, ठीक है, वो कैसे वहाँ के जो खेती करने वाले किसान रहे हैं उनको कैसे दबाते हैं, ठीक है, उनका कैसे शोषण करते हैं, इन्होंने उन चीज़ों को भी काफ़ी उभार के दिखाया लोगों के सामने। और उन्होंने क्या कहा कि जो मैक्सिमम रेंट पे किया जाता है कल्टीवेटर्स का, वो फिक्स किया जाए ताकि जो भी कल्टीवेटर्स हैं उनको भी बेनिफिट मिले किसका, परमानेंट सेटलमेंट एक्ट का, जो कि कब आई थी, सत्रह सौ तिरानवे में। He demanded that the abolition of companies trading right and removal of heavy export duty on Indian good. अब ये चाहते थे कि जो कंपनी के ट्रेडिंग राइट्स हैं कि भाई केवल कंपनी ही इन जगहों पे इन चीज़ों पे ट्रेड कर सकती है, उनको हटाया जाए और जो इंडियन गुड्स है, जो भारत का जो सामान है ब्रिटेन में या कहीं दूसरे देश में जाता है, तो उस पर जितने हैवी टैक्सेस लगाए जाते हैं ना इम्पोर्ट ड्यूटी, उनको हटाया जाए ताकि भारत के भारत का जो इंडस्ट्री है वो भी अच्छे से आगे बढ़े। He also demand the for the Indianization of superior services, separation of executive and judiciary. ठीक है, ये चाहते थे कि जो सुपीरियर सर्विसेज है, जितनी भी बड़ी पोस्ट है वहाँ पे इंडियंस को भी बैठाया जाए। ठीक है, और जो कानून लागू करते हैं और जो जुडिशरी है, ठीक है, उसको भी अलग अलग किया जाए और अच्छे से जो जुडिशियल एक्टिविटी है, ठीक है, इक्वलिटी, उसको भी इंडियंस और यूरोपियंस के बीच में समान रखा जाए। ऐसा ना हो कि भाई इंडियंस को आप सेम गलती के लिए ज़्यादा सज़ा मिल रही है और यूरोपियंस को कुछ भी सज़ा नहीं मिल रही और दोनों के जजेस भी अलग अलग हों, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ये इनका मानना था उस टाइम पे। Ram Mohan Roy was a firm believer in internationalization and in free cooperation between the nation. ये चाहते थे कि जितने भी देश हैं आपस में मिलके रहें, दोनों सभी आपस में कांटेक्ट में रहें, ठीक है, और कोऑपरेट करके रहें ताकि आने वाले समय में कोई इशू ना हो। The poet Rabindranath Tagore has rightly remarked, ये रविंद्रनाथ टैगोर कहते हैं कि Raja Ram Mohan Roy was the only person in his time, केवल वही एक ऐसे इंसान थे उस टाइम में, इन द होल वर्ल्ड, पूरे विश्व में, to realise the complete significance of modern age, कि मॉडर्न एज का कितना ज़्यादा सिग्निफिकेंस है, कितनी ज़्यादा कितनी ज़्यादा ज़रूरी है मॉडर्न एजुकेशन या मॉडर्न एज, मॉडर्न इंडस्ट्री आज के समय में, उस टाइम के समय में।
तो this was all about in our first part. ठीक है, अभी हम नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, जो कि कल आ जाएगी। तो अभी तक के जितने चैप्टर हो चुके हैं तो प्लीज़ आप उनको साथ के साथ पढ़ते रहें, और अगर टॉपिक में या फिर किसी भी क्लास में कोई इशू हो, कोई गलती हो तो मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, have a nice day.